हेलो फ्रेंड्स मैं हूं संधीपन आपका दोस्त और बाजार इंसाइट की यूट्यूब चैनल में आपको फिर्च से उस्व हो गए थे दोस्तों जैसे कि अब जानते हैं मैं हर रोज आता हूं अफ्टर मार्केट हाँ से डिसकर्स करता हूं नेजडे मार्केट में क्या हो सकता है और उसको निफ्टी बैंक निफ्टी को लोग के लेवल को बताता हूं तीन स्टॉप को लेकिए हैं पर डिसकर्स करते हो जिन पर हम तो 100 एपिसोट को देख लीजिएगा क्यूंकि उसका भी मैं रिवीव करेंगा आपको समझने में आसा लिए तो दोस्ता आगे बढ़ता हूं और एक बात मेरा जो ट्रेनिंग सेशन है उसका बैच 7 ऑफ जैनुरी इनिसी परसू से स्टार्ट होगा ठीक है तो उसमें 10 डेस का सेशन रहेगा ठीक है और टाइम भी नहीं है सीट बूक कर लीजिए 10 डेस का सेशन रहता है शाम को 8-9 वजे का और वहाँ पर टेक्निकल आनले से सिखाता हूं उसके साथ स्टाक सेलेक्शन एक स्ट्राटेजी सिखाता हूं और उसके साथ स्विंग ट्रेड वगेरा सारे च कीजिए और टाइम भी नहीं है अपने सीट बूक कर लीजिए वाटसर नंबर स्क्रीन पर दिया हुआ है आगे बढ़ता हूं दोस्तों लास्ट जो मैंने वीडियो दिया था उतको पहले हम लोग रिव्यू कर लेंगे तो लास्ट डे मैंने तिन जो वीव दिया था उसके उसके अंदर खाली इंडासिन बैंक की अक्टिवेट हुआ बाकि जो था एक रिलैंस के अंदर बाई था लेकिन इसका जो सेक्टर था रिलैंस का वह ए अनरजी निजी नेगटिग ते बाई अक्टिवेट नहीं हुआ सेकेंड जो मैंने बताया था जील के अंदर सेल लेकिन उसका भी जो सेक्टर था मीडिया सेक्टर निफ्टी मीडिया वो भी पॉजिटिव था तो सेल अक्टिवेट नहीं हुआ थर्ड जो मैंने बताया था इंडासिन बैंक उसका बैंक सेक्टर पॉजिटिव था उसके अंदर आज एकदम मतलब इतना उपर चला गया देख सकते हैं यहां से यह उसके बाद पूरा उपर चला गया रो 927.1 इसका हाई लगाया तो हम लोग का इंडासीन बैंक के अंदर टार्गेट एचिफ होके बहुत उपर चला गया 3-4% उपर मतलब प्रॉफिट यहां पर नजर में आ रहा है इंडासीन बैंक के अंदर ठीक है तो जिन लोगों ने बहुत सारे लोगों ने इसका अंदर ट्रेट किया मुझे वाट्सप भी किया है उन लोग तो थैंक्यू आप लोग ट्रेट किया और प्रॉफिट भी कमाया लेकिन मेरे पार्सोनली आज दीन अच्छा नहीं रहा है वह आगे जाके हम लोग डिसकस करेंगे तो यह था जो लास्ट वीडियो एपिसोड नंबर हंडेट उसका जो मैंने दिया था इसको रिव्यू कर लिया अब हम लोग आगे बरेंगे और पहले देख लेंगे निफ् 50 का चार्ट तो फिर से एक पॉजिटिव दिन मुझे पता नहीं कि कैसे यह पॉसिबल हो रहा है लेकिन हो तो रहा है मार्केट इस सुप्रीम और यह उपर ही जा रहा है फिर से उपर जाया और यह कल भी मैंने बोला था थोड़ा लेकिन एक कलेक्शन कब करेगा यह किसी को पता नहीं लेकिन यह बहुत ओवर्ट जोन में बैठा हुआ है कभी एक पैनिक यहां पर लिक्विडिशन आ सकता है जो अगर बूक करने शुरू कर दे तो एक दम भटक से गिर सकता है चीजों को आपको समझना होगा तो अभी कुछ दिन अगर आप छोटा क्वांटिटी स से काम करेंगे तो ही अच्छा रहेगा क्योंकि बहुत हो लाट ही लिए आज भी आपने उरकों ने देखा कि एक बार गिर गया उसके बाद फिर से उपर चला गया आज का इसका हाई था 14,215 और आज का लो था 14,049 का 14,199 इसका क्लोजिंग आया है फिर से यह एक दम 14,200 के लेवल को टाच करके क्लोजिंग आया है तो यह तो गिरने का कोई मौका ही नहीं दे रहा है नीचे आने का कोई चांसे सी नहीं दे रहा है लगातार कितना से से यह उपर जा रहा है इसे देख सकते एक दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आट, नो, दो, दस, दस दिन से, दस लास्ट ट्रेडिंग सेशन से यह उपर जा रहा है ठीक है, उसके पहले एक करेक्शन हुआ था, लेकिन उसके पहले तो एकदम देख सकते हैं, आप पूरा एकदम ओवर्ट जोन में बटा हुआ है, लेकिन फिर भी वह उपर जा रहा है, तो इसका पिलाल जो रहेगा, वो रहेगा 14,350 के आसपास एक रेडिस्टेंस मुझे नजन में आ रहा है, ठीक है, तो वो फाइनल रेडिस्टेंस होना चाहिए, ठीक है, अब नीचे की तरफ सपोर्ट जोन अगर बोले, इंट्राडे के लिए रहेगा 14,150 का और इंट्राडे के लिए जो रेडिस्टेंस नहीं उपर चला गया, ठीक है, तो ये बैंक इनिप्टी बहुत डेंजरेस होके बैटा हुआ है, कुछ दिनों से ये बहुत बोले टाइल, आज वो ब्रेक आउट, कल मैंने अब लोगों को जो बोला था, जो लेवल, वो तो ब्रेक आउट कर दिया, आज कल मैंने बोला था कि ये 31,500 के उपर बहुत तेज रहेगा, तो उपर जाकी क्लोज हुआ, आज इसका हाई था 31,763 का, लो था 30,951 और क्लोजिंग आया है 31,705, तो इसमें ब्रेक आउट नजर में आ रहा है, तो ये हाई चंसे से उपर जाएगा, और भी उपर जाएगा, ये 32,300 इसका नेक् एक रहा है, खीक है, तो कल, एक्सपाइरी का, शाएद, का एक्सपाइरी भी है, nel, कल तो नहीं है, परaları है लेकिन हम लोग इसको देहेंगे कि एक्सपाइरी तक ये कितना उपर जा सकते है, 32,500 तक ये जा सकते है, अभी ठीक है, तो ये जो जो उन पे बैता हुआ हुआ, यह बहुत positive zone है तो आपको थोड़ा यहाँ पर buy करने ही चलना उचीत रहेगा मेरे हिसाब से वड़ बड़ जोन भी है लेकिन फिर भी हम लोग कुछ नहीं कर पा रहे हैं यहाँ पर sell करना है तो loss हो रहा है तो इस कुछ दिन at least this week ठीक है तो next जो हम लोग देखेंगे वो कल के लिए जो 3 stock मैंने चुनके रखा हुआ है उसको discuss करेंगे तो fast जो रहेगा देख लेते किसके अंदर तो fast जो रहेगा वो रहेगा HDFC bank में तो HDFC bank मैंने नजर में कुछ दिनों से पड़ा हुआ है तो यह लगा था 1420 के उपर जाके closing दे रहा है आज भी दिया आज का high था 1430 low था 1409 और closing आया है 1425.25 का ठीक है तो यह आज भी एक positive नजर में मुझे यहां से जो दिख रहा है कि HDFC bank यहां पर एक breakout करने वाला है ठीक है तो HDFC bank का जो range resistance zone रहेगा 1440 के range तो हम लोग इसको buy तो करके चलेंगे लेकिन पहले bank nifty को देख लेंगे वो positive रहेगा तो ही इसके अंदर हम लोग buy entry करेंगे buy level होगा HDFC bank buy near 1422 और उसका stop loss रहेगा 1404 target रहेगा 1450 ठीक है 1422 के आसपास HDFC bank buy 1404 इसका stop loss और target रहेगा 1450 ठीक है अब हम लोग next call में जाएंगे next जो view रहेगा उसमें जाएंगे लेकिन उसके पहले screen पर देखी यह मेरा premium telegram channel है यह पर मेरा जो खुद का trade रहता है वहाँ पर में share करता हूँ ऐसे मतलब logic के साथ share करता हूँ तो last 2-3 दिन से मैं आप लोगों को कुछ बात चुपाना नहीं चाहता हूँ मैं clear कर देता हूँ last 2-3 दिनों से मेरा performance वहाँ पर अच्छा नहीं रहा ठीक है उसके लिए बहुत-बहुत sorry जो members हम लोगों के वहाँ पर trade करते हैं बहुत sorry लेकिन यह bad phase है चलता रहता है trade के अंदर हमेशा हम लोग profit नहीं कमा पाएंगे कुछ दिन होगा losses होगा तो आप लोग बहुत सारे लोग मुझे message किया कि sir आपके पास है हम लोग एक साथ trade करेंगे thank you आप लोगों को बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोग इतना भरोसा करते हैं मेरे उपर मुझे बहुत अच्छा लगता है क्यूंकि देखिए monetary loss जब होता है सब का दिमाग खराप हो जाता है ठीक है तो हो सकता है दोस्तों last 2-3 दिन से थोड़ा performance में हम लोग का कमी रहा तो हम लोग उसको recover जरूर करेंगे और आप लोग जो लोग नए है इस चैनल के अंदर नहीं है अभी तक तो इस चैनल के अंदर आप एड़ हो सकते हैं मेरा जो खुद का trade रहता हूँ अपर मैं share करता हूँ आप लोगों को honestly मैं बता रहा हूँ मेरा जो खुद का trade रहता हूँ मैं वहाँ पर share करता हूँ तो अगर आपको उस चैनल के अंदर add होना है और मेरे साथ एक साथ जो members एक साथ हम लोग trade करते हैं करीब-करी 500 members वहाँ पर हम लोग एक साथ trade करते हैं और हम लोग family के तरह एक जो है 399 पर मांत का है आप WhatsApp नंबर स्क्रीन पर दिया है मुझे बात मुझसे बात करके वो चैनल के अंदर आप add हो सकते है 399 पर मांत का इसका fees है ठीक है only वो पे करके आप मेरे साथ एक साथ लाइब market assistant आपको मिलेगा जब मैं exit करना है तो बता दूंगा जब में entry करना है पूरा चीज़े logic के साथ वहाँ पर हम लोग trade करते है ठीक है तो दोस्तों उसका 399 ओली फीज है टेलीग्रम प्रीमियम चैनल का बात करके मिरे साथ वहाँ पर अगर आपको add होना है तो आप add हो सकते ठीक है आगे बता हूं दोस्तों नेक्स जो भी रहेगा हम लोग का second call व तो यह जो sector है यह nifty auto sector बहुत positive मुझे नजर में आ रहा है तो महिंदर महिंदा को हम लोग buy करके ही चलेंगे लेकर पहले देख लेंगे कि nifty auto positive में है तभी जाके इसको हम लोग buy करेंगे नहीं को छोड़ देंगे ठीक है तो महिंदर महिंदा buy near 735 stop loss लगाएंगे 725 target होगा 752 महिंदर महिंदा buy near 735 stop loss लगा 725 target लगा 752 ठीक है तो यह था दोस्तो second view हम लोग का जो महिंदर महिंदर के अंदर हम दो कर सकते हैं third view में हम लोग जाएंगे उसके पहले दोस्तो वीडियो को थोड़ा भी अच्छा लगे में daily basis आप लोगों के लिए वीडियो डालता हू आप एक like करके जाएए आप कुछ comment करके जाएए मुझे बहुत अच्छा लगता है motivation फील होता है तो आप लोग अगर comment और like करेंगे बहुत अच्छा लगेगा जो लोग नए है channel को subscribe कीजिए bell icon प्रेस कर दीजिए मैं हर रोज आप लोगों के लिए market आज के बाद वीडियो नहीं रहा तो इसका आज का high था one nine six four का one nine three five का इसका low था और one nine six zero point one five इसका closing था ठेक है तो kotak bank में जो मैंसे नजर में आ रहा है हों डिसकस करेंगे लेकिन दोस्तों और एक बात मेरा जो training session है वो 7th of January से इन्हां की पर्शू से start होगा ठेक है 10 days का live session रहेगा और उसमें आ तो उसको मिस मत कीजिए आप कोई भी सेक्टर में नौकडी करते हैं बिजनेस करते हैं तो पहले आपको training लेना पड़ता है दोस्तों पहले training ले लिजिए money management को सीख लिजिए उसके बाद ही आपको overall job में profit होगा नहीं तो अब कितना भी accurate call हो कितना भी कुछ हो follow करके आपका कोई कोई नहीं हुआ क्योंकि इस दिन ज्यादा loss करेंगे जिस दिन loss करेंगे ज्यादा करेंगे जिस दिन profit करेंगे छोटा करेंगे यह problem सबके साथ होता है ठीक है तो पहले सीख लीजी सारे चीजों को मैं आपको सिखाता हूँ 10 देस तक live session mobile से भी आप कर पाएंगे उसको गुगल मेट के थूँ और उसका फीज दोस्तों कम से कम का है उससे बहुत ज्यादा loss आप एक ट्रेड में करते है ठीक है तो what's up number screen पर दिया हुआ है अपने seat अभी कीजिए नहीं तो seat और नहीं है ठीक है बाकी 4.5 CT बाकी है तो अगर आपको join करना है अभी करना होगा ठीक next हम लोग देखेंगे क्या देखेंगे next हम लोग third view हम लोग देखेंगे तो देख लेते हैं third view के अंदर हम लोग जो था यहां पर kotak bank पर suo his מש कहांध को नहीं तो छोड़देंगे लेकिन सेलिंग का लेवल जो रहएगा दोस्तो वह बार बार में यह पर क्लियर बिलो 141945 के नीचे से Tackin 1945 के नीचे के सस्टेन होता है तो ही को due कोष ए predicative को सेल करने नीशे से और स्टोप लॉज लगाने 1965 का target होगा 1910 पहले ही sell कर मत कर दीजे level देखिए 1945 के नीचे से sell करना है और stop loss लगाना है 1965 का target होगा 1910 ठीक है तो ये था दोस्तों तीन भीव हम लोग का जो कल हम लोग trade कर पाएंगे कल के लिए तो फिर से हम लोग मिलेंगे after market hours तो तब तक के लिए जय हिंड जय भारत